हे गाइस, जय हिंद। स्वागत है आपका Agri Mantra यूट्यूब चैनल पर और मैं हूं आपका दोस्त संजय विश्वकर्मा। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AFO स्पेशल सीरीज़ के पार्ट नंबर 16 यानी 16 के बारे में। अभी तक 15 वीडियोस हो चुकी हैं AFO के स्पेशल सीरीज़ की, तो जिन स्टूडेंट्स ने पुरानी वीडियोस को नहीं देखा है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप उन वीडियोस को जरूर देखिएगा। वो सारी वीडियोस, सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। इस वीडियो में हम टॉप 20 क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे और उनसे जुड़ा हुआ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी जानेंगे, तो वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिएगा। एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, Agri Mantra टीम के द्वारा एग्रीकल्चर फील्ड ऑफिसर यानी AFO के मेंस के लिए यहाँ पर 20 मॉक टेस्ट तैयार किए गए हैं, जो कि IBPS AFO के लेटेस्ट पैटर्न पर ही आधारित हैं। तो अगर आप इस टेस्ट को परचेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई एंड्रॉयड एप्लीकेशन की लिंक यानी Agri Mantra के ऑफिशियल एंड्रॉयड एप्लीकेशन, जिसको आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ जाके आपको इन कोर्स को परचेस करना है। मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में 20 मॉक टेस्ट आपको मिल रहे हैं। इसके अंदर आपको 2 टेस्ट फ्री भी मिलेंगे, यानी कि आप क्वालिटी को भी चेक कर सकते हैं और अपनी जीत को सुनिश्चित कर सकते हैं। ये ऑफर सीमित समय तक के लिए है। उसके बाद जो है 20 मॉक टेस्ट की कीमत चार सौ निन्यानवे यानी पाँच सौ रुपये हो जाएगी। दूसरी important information, agriculture current affairs यानी स्पेशली फॉर AFO exam के लिए यहाँ पर पॉकेट बुक की हम बात कर रहे हैं एग्रीकल्चर Current Affairs की, जो कि मात्र निन्यानवे रुपये में यहाँ पर आपको दी जा रही है। यहाँ पर आपको जनवरी 2021 से लेकर दिसंबर 2021 पूरे एक साल का एग्रीकल्चर का करंट अफेयर यहाँ पर आपको मिलने वाला है। ये भी आपको Agri Mantra के ऑफिशियल एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर ही मिलेगा। तो जल्दी करें और दोनों कोर्स को, मॉक टेस्ट और पॉकेट बुक को परचेस करना ना भूलें। अब हम बात करेंगे प्रीवियस पार्ट में पूछे गए क्वेश्चन, जिसका आंसर होगा यहाँ पर हम जाने पहले क्वेश्चन। तो क्वेश्चन की बात हो रही है glucose percentage in sugar cane, तो यहाँ पर 13 से 15% जो होता है ग्लूकोज पाया जाता है शुगर केन में, तो आंसर होगा यहाँ पर 14%। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको याद रखना है। बात करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन की, which disease of groundnut is cause due to thrips. Thrips से बड नेक्रोसिस होता है, आरआरबी एसओ में आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर होगा बड नेक्रोसिस। उसके बाद आगे बात करेंगे liquid use in minimum thermometer, तो मिनिमम थर्मामीटर में जो है अल्कोहल का प्रयोग करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद आगे बात करेंगे which one of the following is peculiarities of Indian agriculture. Indian agriculture आप सब लोग जानते हैं, मानसून का जुआ भी हम इसको कहते हैं, तो ये डिपेंडेंसी ऑफ सीजनल रेनफॉल यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा, आपको इसको याद रखना है। फिर आगे बात करेंगे फोटो पीरियोडिकली वीट, यानी कि वीट पूछ रहा है शॉर्ट डे प्लांट है कि लॉन्ग डे प्लांट है कि डे न्यूट्रल प्लांट है। देखिए एग्जाम में एक क्वेश्चन और पूछता है कि फोटो पीरियोडिज्म का जो कॉन्सेप्ट था वो किसने दिया था, तो गार्नर और अलार्ड नाम के साइंटिस्ट ने दिया था, ये आपको याद रखना है। उसके बाद इनको तीन पार्ट्स में बांटा था, यानी कि फोटो पीरियोडिज्म के आधार पर प्लांट्स को तीन कैटेगरी में बांटा था, शॉर्ट डे, लॉन्ग डे और डे न्यूट्रल। डे न्यूट्रल मतलब कि ऐसे प्लांट्स इनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए किसी भी लाइट की आवश्यकता नहीं होती है, ना मिनिमम ना मैक्सिमम टाइम की यहाँ पर लाइट की आवश्यकता नहीं है। जैसे हम बात करें टमाटर की, टमाटर जो है वो डे न्यूट्रल प्लांट है, इसलिए साल भर ये मार्केट में आसानी से उपलब्ध रहता है। शॉर्ट डे की बात करेंगे, मिनिमम आठ से ग्यारह घंटे इनको टेम्परेचर की आवश्यकता होती है इनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। जितनी भी खरीफ क्रॉप्स होती हैं वो सब शॉर्ट डे के अंतर्गत आती हैं अधिकतर, याद रखने के लिए, ठीक है। लॉन्ग डे की बात करेंगे, या इनको मिनिमम ग्यारह घंटे यानी ग्यारह हवर्स इनको टेम्परेचर चाहिए इनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। अधिकतर रबी सीजन क्रॉप इस कैटेगरी में आती है। वीट जो है रबी सीजन क्रॉप है, तो लॉन्ग डे प्लांट यहाँ पर ये कहलाएगा, इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार से भी आप याद रख सकते हैं कि जो खरीफ क्रॉप होती है उसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए 25 to 35 degree Celsius temperature की आवश्यकता होती है। कम समय में भी धूप इनका काम कर देगा, यानी कि आठ से ग्यारह घंटे में भी इनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट हो जाएगी, जबकि पंद्रह से पच्चीस डिग्री ही टेम्परेचर रहता है ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए रबी सीजन क्रॉप्स का। तो यहाँ पर ये लॉन्ग डे की कैटेगरी में आएगा। आई होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। आगे बढ़ेंगे, paraquat is what type of herbicide. तो पैराक्वेट जो होता है आपका नॉन सेलेक्टिव हर्बिसाइड होता है, ये आपको याद रखना है। फिर आगे बात करेंगे इन्फ्लोरेसेंस ऑफ बार्ले, ये एनएससी यानी नेशनल सीड कॉर्पोरेशन में आया हुआ क्वेश्चन है, इसको रेसिमोस के नाम से जानते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है which micro organism is used as biofertiliser. तो बायोफर्टिलाइजर के रूप में हम एजेटोबैक्टर को प्रयोग करते हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। उसके बाद आगे बात करें the grade of fertiliser indicates, जो फर्टिलाइजर की ग्रेड होती है वो किसको इंडिकेट करती है, तो ये परसेंटेज ऑफ न्यूट्रिएंट्स को इंडिकेट करती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको याद रखना है। उसके बाद आगे बात करेंगे golden rice which is genetically modified is rich in. Golden rice vitamin A में रिच होता है, ये आपका बैंक ऑफ महाराष्ट्र AFO और नेशनल सीड कॉर्पोरेशन में आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। उसके बाद आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर दस की, most flood prone state in India according to option अगर मैं यहाँ पर बात करूँगा तो आसाम जो है वो ज़्यादा फ्लड प्रोन यानी कि यहाँ पर बाढ़ की समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर उसके बाद आगे बात करूँ, regional centre of international rice research institute is recently establish in India, ये भी एनएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पर रीजनल सेंटर की बात कर रहा है इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो कि वाराणसी में इस्टेब्लिश किया गया है, वाराणसी उत्तर प्रदेश में है, ये आपको याद रखना है। यानी कि इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट का रीजनल सेंटर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है आपके एग्जाम के लिए, इसको आपको याद रखना है। उसके बाद आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर बारह की, one percent organic carbon equal to, एक परसेंट ऑर्गेनिक कार्बन इक्वल किसके इक्वल होगा, आप सब लोग जानते हैं बेमलिन फैक्टर जिसको हम कहते हैं one point seven two four percent organic matter के। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको याद रखना है। फिर उसके बाद आगे बात करूं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की, तो यहाँ पर बात हो रही है डेवाइन इज, डेवाइन क्या है, तो डेवाइन आप सब लोग जानते हैं, डेवाइन, कोलिगो, ये सब बायो हर्बिसाइड की कैटेगरी में आते हैं, तो इनको आपको याद रखना है। बायो हर्बिसाइड यहाँ पर आंसर होगा। उसके बाद आगे बात करेंगे 14 क्वेश्चन की, which method of irrigation is developed in Israel and well suited in acute water shortage. Important है, आप क्वेश्चन में ही समझ गए होंगे। इजराइल से जो डेवलप किया गया है और जहाँ पर वाटर शॉर्टेज होगा वहाँ पे भी ये आसानी से हम इस ये सूटेबल हमारे लिए रहेगा। तो यहाँ पर ड्रिप इरिगेशन की बात हो रही है। ड्रिप इरिगेशन को ट्रिकल इरिगेशन के नाम से भी जानते हैं, या इसको हिंदी में बूंद बूंद या फिर टपकाव विधि के नाम से भी जानते हैं। आपको इसको याद रखना है। उसके बाद आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 15 की, symptoms of powdery mildew of pea are first seen on which part of the plants. यानी कि पाउडर मिल्ड्यू के जो सिम्टम्स होंगे, जो लक्षण होंगे मटर में, वो सबसे पहले आपको कहाँ पर देखने को मिलेंगे? तो आप सब लोग जानते हैं वो लीव्स पे यानी पत्तियों पर देखने को मिलेंगे। आपका IBPS AFO में आया हुआ क्वेश्चन है, इसको आपको याद रखना है। फिर आगे बात करेंगे प्रॉपिंग इन बनाना। सब लोग जानते हैं प्रॉपिंग जो होता है प्लांट को सपोर्ट करने के लिए दिया जाता है, तो यहाँ पर आंसर होगा गिविंग दी सपोर्ट। अगर वो पूछता है डीनेबलिंग, तो डीनेबलिंग जो होता है, डीनेबलिंग का मतलब होता है रिमूवल ऑफ मेल पार्ट, इसको डीनेबलिंग बोलते हैं। और प्रॉपिंग मतलब उसको सपोर्ट देना, उसको प्रॉपिंग बोलते हैं, ठीक है। मटोकिंग मतलब हार्वेस्टिंग के बाद प्लांट को जो सूडोस्टेम होता है उसको कट कर देते हैं तो उसको मटोकिंग कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। आगे बात करेंगे what is smoother crop. Smoother crop का यहाँ पर आपसे आंसर पूछ रहा है, तो crop which suppress weed growing under its quick growing ability और डेंस फॉलिएज, यही स्मूदर क्रॉप होता है कि जो बीड्स को सप्रेस कर सके, that is called smoother crop. Important है, याद रखिएगा इसको। फिर आगे बात करेंगे प्रमालिनी, विक्रम और चक्रधर, ये किस किस की वैरायटी है। देखिए चक्रधर नाम आ गया, मतलब ये नींबू वर्गीय से संबंधित है, तो लाइम यहाँ पर राइट आंसर होगा, आपको याद रखना है। प्रमालिनी और विक्रम जो है और चक्रधर ये है लाइम की यहाँ पर वैरायटी रहने वाली है। फिर आगे बात करें which nutrients deficiency is responsible for little leaf in mango and mottle leaf of citrus. मतलब लिटिल लीफ ऑफ मैंगो कल से होता है तो ये आपका जिंक की कमी से होता है। उसके बाद फिर पूछ रहा है मोटल लीफ ऑफ सिट्रस, तो ये भी जिंक की कमी से होता है। AFO में आया हुआ क्वेश्चन है, याद रखिएगा। देखिए ये बार बार कहने का या AFO वाले क्वेश्चन यहाँ डालने का मतलब ये है ताकि आप उस टॉपिक का, उस सब्जेक्ट का आप इंपॉर्टेंस समझ सकें कि जैसे बात कर रहे हैं यहाँ पर ये पैथोलॉजी का क्वेश्चन है, तो आपको यहाँ पर पता होना चाहिए कि AFO में पैथोलॉजी से भी ठीक ठाक क्वेश्चन आते हैं। ये मेन यहाँ पर मोटिव है और उससे रिलेटेड टॉपिक भी आपको अवेयर होना चाहिए। 20 की बात करें, NRC for pomegranate. NRC पूछ रहा है पॉमग्रेनेट के लिए, तो ये आपका सोलापुर महाराष्ट्र में है, ये इंपॉर्टेंट है, आपको इसको याद रखना है।
ग्रेप का आपका पुणे में है और नागपुर में आपका सिट्रस का है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अब हम बात करें क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में, जिसको जवाब आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। न-, जो नेक्स्ट पार्ट रहेगा उसमें हम इसका सही जवाब डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन है, Pusa Navrang is a hybrid variety of fig, grapes, guava, mango. Comment section में दीजिएगा आंसर। गाइज ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। क्वेश्चंस का लेवल किस टाइप का लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।